नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। टॉपिक यहाँ पे है कि तालिबान जो है वो भारत के साथ अपने संबंधों को मधुर करने की बात कर रहा है और साथ ही साथ कह रहा है कि तालिबान को एक जो मान्यता है सभी देशों द्वारा मिलनी चाहिए कि वो एक स्वतंत्र राष्ट्र है, उसका एक स्वतंत्र आइडेंटिटी है, उसकी वो बात कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर तालिबान अभी यूएन में जो अभी आपकी मीटिंग हुई थी उसमें बैठक में वो आए भी थे और वहाँ के तालिबान के नेता ने भारत के जो वहां पर मंत्री हैं उनसे बात भी करी थी। तो इसी मीटिंग में क्या बातें हुई हैं, क्या इंपॉर्टेंट प्रोस्पेक्टिव्स हैं इसमें, इन सारी चीज़ों को आज हम डीकोड करने वाले हैं और समझेंगे कि आखिर तालिबान क्या चाहता है और आखिर तालिबान ने ये क्यों कहा कि वो भारत के साथ अपने संबंधों को मधुर रखना चाहता है। तालिबान भारत पर इतना भरोसा आखिर क्यों कर रहा है, तो इन्हीं सारी चीज़ों पर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। इससे पहले आप सभी के लिए एक सूचना भी है कि हमारा यूपीएससी और पीसीएस पर 75% का डिस्काउंट दिया जा रहा है। ये वैलिड ऑफर आपका रहेगा सिर्फ 5 से 12 जुलाई तक ही। तो जो भी बच्चे इसमें एनरोल कराना चाहते हैं जल्द से जल्द करवा सकते हैं। न्यूज क्या है चलिए देख लेते हैं। अफगानिस्तान पर हुई यूएन की बैठक में शामिल हुआ भारत। तालिबान के नेता मौजूद रहे। यूएन ने सफाई दी कि मीटिंग का मकसद मान्यता देना नहीं था। अब ये कौन सी मान्यता की बात कर रहे हैं ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। और वैसे भी तालिबान यदि देखा जाए तो हमेशा चर्चाओं में बना ही रहता है किसी ना किसी कारणवश। चलिए, अफगानिस्तान पर हुई यूएन की मीटिंग में भारत की तरफ से विदेश मंत्रालय के अधिकारी जेपी सिंह शामिल हुए थे और जेपी सिंह ने क्या किया है, यहाँ तालिबान के जो नेता थे उनके साथ मीटिंग्स करी है। आगे बढ़ लेते हैं। पृष्ठभूमि क्या रही है, इससे पहले जब ये मीटिंग हो रही थी यूएन में होने वाली थी, इससे पहले ये काबुल गए थे मार्च में और काबुल में जाकर के ऑलरेडी वो जो नेता हैं किसके, तालिबान के, उनसे मिलकर के आए थे। ठीक है, वहां उन्होंने तालिबान के अधिकारियों से मुलाकात की थी और अफगानिस्तान को मान्यता देने के लिए भारत अभी तैयार नहीं है। अब कौन सी मान्यता है जो मैं बार बार आपसे रिपीट कर रही हूँ, देखिए तालिबान चाहता है कि उसको एक कूटनीतिक मान्यता प्रदान कर दी जाए देशों के द्वारा। ठीक है, और जब उन्हें कूटनीतिक मान्यता प्रदान की जाएगी तभी वो इंटरनेशनल तौर पर ट्रीटीज में भाग ले सकते हैं और अपने मतों को रख सकते हैं इंटरनेशनल जो आपके प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर जाकर के। ठीक है, तो ये बार बार कह रहा है तालिबान कि मुझे भारत पर भरोसा है, लेकिन अमेरिका तालिबान के इन सारी चीजों को शुरू से नकारता आया है और भारत ने भी साफ साफ शब्दों में कहा है कि वो तालिबान को कूटनीतिक मान्यता नहीं दिला सकता है। आगे बात करते हैं, हालांकि वहां मानवीय मदद जरूर वो पहुंचा रहा है और जिस भी प्रकार से वो लोगों की हेल्प कर सकता है अफगानिस्तान में, वो लोगों की हेल्प कर रहा है, क्योंकि आप सभी को पता है अफगानिस्तान में इस समय जो है तालिबान का शासन है। ठीक है, अफगानिस्तान में सुरक्षा के हालातों की वजह से भारत तालिबान को इग्नोर नहीं कर सकता है।
चलिए आगे बात कर लेते हैं तालिबान का पक्ष क्या है। तो तालिबान के प्रतिनिधि ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने बैठक के बाद कहा कि उन्हें सभी देशों के सामने अपनी बात रखने का मौका मिला है और ये पहली बार है कि तालिबान के नेता आ करके इतने सारे देशों के बीच में उन्होंने अपनी बात रखी है। ठीक है, तो उन्हें पहली बार अवसर मिला था, इस बात को उन्होंने लोगों को धन्यवाद बोला और कहा कि तालिबान के सत्ता में आने के बाद से अफगानिस्तान में बैंकिंग सेक्टर और उनके अधिकारियों पर पाबंदी लगी है। ठीक है, इससे अफगानिस्तान की अर्थव्यवस्था काफी कमजोर हो गई है और ऐसे में तालिबान की मांग है कि उस पर लगे जो प्रतिबंध है वो हटा दिए जाए। अब ये प्रतिबंध किसने लगाए होंगे? तो ऑफकोर्स यूएन ने उस पर प्रतिबंध लगा दिए हैं। तालिबान के बैंकिंग सेक्टर पर प्रतिबंध लगाने का अर्थ है कि जो आतंकी गतिविधियां हैं वो ना बढ़ पाए, इसी कारण यहाँ पर क्या लगाया गया है, प्रतिबंध लगाया गया है। और दूसरा है वहाँ के कुछ अधिकारी जिनको सुपीरियर पावर मिल गई है तालिबान में पहुंचते ही, तो उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है कि वो बड़े-बड़े समिट्स इन सारी चीजों में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। इसी वजह से ये कह रहे हैं कि हमें क्या दे दो आप, कूटनीतिक मान्यता प्रदान कर दो। चलो आगे बात कर लेते हैं, थोड़ा सा भारत और तालिबान के संबंधों के बारे में समझते हैं कि कैसे कैसे रहे हैं। बात शुरू होती है 1980 से। ठीक है, 1980 में जब अफगानिस्तान ने उठापटक का दौर चल रहा था तब भारत अफगानियों के लिए दूसरे घर जैसा था। वो सब क्या थे, भारत को अपना शरण स्थल मानते थे। ठीक है, अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई भारत में पढ़ने भी आए थे। डिप्लोमेटिक रिश्तों की यदि बात की जाए तो ये डिप्लोमेटिक रिश्ते शुरू हुए थे कब से, 1996 से। जब अफगानिस्तान में पहली बार सत्ता हासिल की तो भारत ने उससे सारे डिप्लोमेटिक रिश्ते तोड़ दिए थे और भारत ने अफगानिस्तान में दूतावास को भी बंद कर दिया था जब से वहां पर तालिबान आ गया था। तालिबान के पहले भारत के संबंध वहां पर अच्छे थे। आगे बात करें, भारत में तालिबान से लड़ने के लिए बने अहमद शाह मसूद के नेतृत्व वाले नॉर्दर्न अलायंस का समर्थन किया था। 2001 में जब अमेरिका ने तालिबान को हराया तो नई सत्ता आई तो भारत वहां सबसे पहले दूतावास खोलने वाले देशों में शामिल हुआ था। तो भारत आप हमेशा देखोगे अफगानिस्तान के लोगों के प्रति हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर रखता है, लेकिन वो तालिबान को लेकर के हमेशा ही चिंतित रहता है और वो नहीं चाहता कि कहीं किसी भी तरीके से जो अफगानिस्तान में लोग रह रहे हैं उनकी सुरक्षा पर बात आए। ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको चीजें पता चली कि भारत कभी भी पीछे नहीं रहा, इसीलिए भारत को विश्व गुरु कहा जाता है। वो कभी भी पीछे नहीं रहा है। जब भी वहां पर सत्ता आई है, अमेरिका की मिलिट्री वहां पर काफी दिन तक कंट्रोल करके रखा वहां पर अमेरिका ने, तब वहां पर दूतावास भारत का था। लेकिन जैसे ही तालिबान ने उस पर कब्जा किया, यहाँ से मिलिट्री यूएस ने अपनी मिलिट्री वापस बुला ली है, तब से वहां पर चीजें बहुत ज्यादा बिगड़ गई हैं। आगे बात करते हैं तीन बिलियन डॉलर, ये क्या है? तो 2001 में तालिबान के सत्ता से बाहर होने के बाद भारत ने अफगानिस्तान को तीन बिलियन डॉलर की मदद भी करी थी। इससे वहां पर उसने बांध बनवाए थे, बिल्डिंग्स बनवाई थी और जो वहां पे स्कूलिंग और शिक्षा के लिए जो कार्य किए जा सकते थे, पावर स्टेशंस लगवाए थे, हाईवे बनवाए थे, ये सारे कार्य भारत ने करवाए थे।
भारत वहां पर सॉफ्ट पावर के रूप में उभरा था। ठीक है, जब अमेरिका ने तालिबान से शांति समझौते की कोशिश की तो भारत ने इसका विरोध भी किया था। आगे बात कर लेते हैं। अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति अशरफ घनी के साथ सत्ता में रहे अब्दुल्ला अब्दुल्ला का परिवार 2014 से भारत में रह रहा है, अभी भी वर्तमान में रह रहा है। ठीक है, 2021 में तालिबान फिर अफगानिस्तान में सत्ता में आया। तुरंत तालिबान आया था उस टाइम, तब भारत ने अपना दूतावास बंद कर दिया था, लेकिन कुछ समय पश्चात अभी हाल ही में भारत ने अपने वहां पर दूतावास खोला है और टेक्निकल एक्सपर्ट्स की टीम भी वहां पर उन्होंने भेज दी है। ठीक है, तो भारत चाह रहा है कि अफगानिस्तान में किसी ना किसी तरह शांति वहां पर बनी रहे, क्योंकि भारत और अफगानिस्तान के जो संबंध हैं वो कहीं ना कहीं भारत सॉफ्ट कॉर्नर रखता है शुरुआत से अफगानिस्तान के लोगों के लिए, और अफगानिस्तान के लोगों को भी भारत अपने घर जैसा लगता है। कारण यहाँ पर एक जो डायमेंशन बन जाता है वो पाकिस्तान भी बन जाता है। पाकिस्तान के जो लोग हैं वो भले ही मतलब आप देखोगे कि पाकिस्तान क्योंकि अफगानिस्तान से उसकी उतनी ज़्यादा नहीं बनती है, तो इस वजह से भारत क्या है हमेशा अफगानिस्तान को सपोर्ट करता रहता है किसी ना किसी तरह से। बाकी आपकी इसमें क्या राय है मैं आप जानना चाहती हूँ, आप लोग क्या सोच रहे हो उससे रिलेटेड, क्या तालिबान के साथ भारत को अपने संबंध मजबूत करने चाहिए? क्योंकि बैकवर्ड में यदि तालिबान रहेगा तो ऑफकोर्स दूसरे कंट्रीज डरते रहेंगे हमसे, हमसे युद्ध नहीं करेंगे। लेकिन क्या ये इंटरनेशनल लेवल पर सही रहेगा कि हम तालिबान के साथ अपने हाथ संबंध बढ़ाएं, अपने हाथों को आगे बढ़ाएं, संबंध मजबूत करें? इससे भारत पर कई सारी चीज़ों पर यूएन बैन लगा सकता है। इसी वजह से भारत चीज़ों को लेकर के बहुत ही डाइवर्स नहीं हो रहा है, क्योंकि उसको पता है कि यदि वो तालिबान के साइड जाएगा तो भारत के इंटरनेशनल जितने भी मार्केट हैं, जितने भी व्यापार हैं, जितने भी उसकी ट्रीटीज़ हैं, उसमें बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है, इस वजह से। ठीक है, भारत से रिश्ते मजबूत करना चाहता है तालिबान। तालिबान के विदेश मंत्री हैं मुत्ताकी, इन्होंने मार्च में भारत के जेपी सिंह के साथ बैठक की थी और कहा था हम भारत के साथ राजनीतिक और आर्थिक स्तर पर रिश्तों को मजबूत करना चाहते हैं। विदेश मंत्री ने भारत से अफगान व्यापारियों, छात्रों और मरीजों के लिए वीजा लेने की प्रक्रिया को आसान करने की अपील भी करी थी। आगे बात करते हैं, हालांकि भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ से बैठक को लेकर के कोई भी बड़ा बयान उस दौरान नहीं दिया गया, जबकि वीजा को सिंप्लीफाई करने की बात यहाँ पर कही गई थी। भारत ने सुरक्षा और स्थिरता को बनाए रखने, नशीले पदार्थों के खिलाफ अभियान चलाने, आईएसआईएस जैसे आतंकी संगठन और भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए तालिबान की सराहना भी करी थी। जेपी सिंह ने कहा था कि भारत अफगानिस्तान के साथ राजनीतिक और आर्थिक सहयोग बढ़ाना चाहता है। उन्होंने चाबहार पोर्ट के जरिए व्यापार को बढ़ाने पर भी जोर दिया था। ठीक है, कहाँ बन रहा है चाबहार पोर्ट, चलो मुझे कमेंट में बताना। कूटनीतिक मान्यता की मांग कर रहा है तालिबान, क्या होती है कूटनीतिक मान्यता ये भी समझेंगे। तालिबान 15 अगस्त 2021 को काबुल के साथ ही पूरे अफगानिस्तान पर उन्होंने कब्जा कर लिया था। इसके बाद वो लगातार दुनिया से उसे मान्यता देने की मांग कर रहे हैं कि आप मुझे मान्यता दीजिए, तभी हम इंटरनेशनल लेवल पर आकर के चीज़ों के बारे में बात करते हैं और सुधार कर सकते हैं। तालिबान के कार्यकारी रक्षा मंत्री मुल्लाह मोहम्मद याकूब मुजाहिद, इनका कहना है कि सरकार ने मान्यता हासिल करने के लिए सारी जरूरतों को पूरा किया है, यानी कि उनकी सरकार ने, वहाँ की सरकार ने जो भी ज़रूरतें चाहिए थी, जो भी रूल्स चाहिए थे, जिस तरह से होना चाहिए, वो सारा हमने पूरा किया है। इसके बावजूद अमेरिका के दबाव में आकर के दूसरे देश हमें मान्यता नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो प्रेशर में है। इस दौरान हमें सिर्फ भारत से उम्मीद है कि भारत अमेरिका के दबाव में नहीं आएगा और हम चाहते हैं कि दुनिया के ताकतवर इस्लामिक देश हमें सरकार के तौर पर पहचाने कि हमारी भी एक गवर्नमेंट है, हमारी भी चीज़ें हैं, उनको समझे। क्या होती है अब आपकी एक कूटनीतिक मान्यता, चलिए समझते हैं। यानी कि कूटनीतिक मान्यता यानी दो देशों का एक दूसरे की आज़ादी को स्वीकार कर लेना, ठीक है। कूटनीतिक मान्यता मिलने पर ही कोई देश इंटरनेशनल ट्रीटी में भाग ले सकता है। यूएनए वियना कन्वेंशन के तहत डिप्लोमेट्स के अन्य देशों में विशेषाधिकार से छूट मिलती है और मान्यता ना हो तो इंटरनेशनल फोरम पर उस देश को अपनी बात रखने का मौका नहीं मिलता है। और यही कारण है कि वो बार-बार शुरुआत से कह रहे हैं कि तालिबान को क्या मिल जाए, कूटनीतिक मान्यता मिल जाए। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, क्या कहना चाह रहा है, क्या संबंध रहे हैं, क्या महत्वपूर्ण बिंदु रहे हैं इस मीटिंग के, जो हमने इसमें समझे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.